तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prashannt Sharma और आज हम एनालाइज करेंगे RR Kabel limited company को। बात करें तो कंपनी केबल एंड वायर बनाने की काफ़ी अच्छी कंपनी है, एक लीडिंग कंपनी है इंडिया की। कंपनी का इंडिया में भी काफ़ी अच्छा बिजनेस है और कंपनी साथ साथ एक्सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा करती है। और आज की इस वीडियो में इसी कंपनी का हम फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और डिटेल में चेक करेंगे सबसे पहले कंपनी का कितना अच्छा और कैसा बिजनेस प्रोफाइल है। उसके साथ साथ हम कंपनी के पिछले पाँच साल के फाइनेंशियल चेक करेंगे जिससे हमें कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स के बारे में अच्छे से नॉलेज मिल सके। और लास्ट में हम कंपनी की वैल्यूएशन करेंगे कि आज की डेट में कंपनी का shareprice चल रहा है वो उसकी अर्निंग के हिसाब से उसके शेयर्स हमें सस्ते मिल रहे हैं या फिर महंगे दाम मिल रहे हैं। यानी कि अगर हम आज की डेट में अपना पैसा इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो क्या ये सही समय अपना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए या फिर नहीं। दूसरी आपको एक बात और बता दें, ये जो वीडियो है ये हम अपने सब्सक्राइबर्स की डिमांड पे बना रहे हैं और अगर आप भी चाहते हैं कि हम आपके लिए किसी कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करें तो हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप उस कंपनी का नाम लिख सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द वीडियो बना के आपको उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे दें। और अब हम बात करते हैं अपनी company RR Kabel limited के बारे में। बात करें तो मार्केट कैपिटलाइज कैपिटलाइजेशन के हिसाब से इंडिया की चौथी सबसे बड़ी वायर्स एंड केबल बनाने की कंपनी है। टोटल मार्केट शेयर जो कंपनी का है वो सात परसेंट का है वायर्स एंड केबल बनाने जो ब्रांडेड वायर्स हैं। और टोटल इंडस्ट्री की बात करें सब मिला के तो उसमें पाँच परसेंट काफ़ी अच्छा मार्केट शेयर होल्ड करती है। बात करें तो कंपनी इंडिया के अलावा 85 कंट्रीज़ में अपना माल जो एक्सपोर्ट करती है और कंपनी के पास में इंडिया के अलावा 38 इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन भी है। इंडिया के सर्टिफिकेशन तो है ही जो उनको रिक्वायर्ड होते हैं, उसके अलावा इंटरनेशनल मार्केट में अपना माल बेचने के लिए कंपनी ने 38 अलग से इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन लिए हैं और उसके थ्रू कंपनी काफ़ी अच्छा एक्सपोर्ट करती है। बात करें तो कंपनी एक integrated in house manufacturing facility hold करती है। कंपनी के पास टोटल पाँच मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं, उसमें से दो कंपनी में वायर एंड केबल बनाने की हैं और तीन कंपनी के पास में फास्ट मूविंग इलेक्ट्रिक गुड्स बनाने की हैं। तो वायर्स एंड केबल्स में तो नॉर्मली वायर्स बनती हैं जो इंडस्ट्री यूज़ के लिए और घरेलू यूज़ के लिए यूज़ होती हैं। जो एफ एम ई जी प्रोडक्ट्स होते हैं कंपनी वो भी बनाती है, उसमें फैंस हैं, लाइट्स हैं, जो होम अप्लाइंसेज हैं वो काफ़ी सारे कंपनी जैसे गीज़र हो गया और चीज़ें होती हैं, तो ये सब चीज़ें कंपनी बनाती है। तो कंपनी मेनली दो सेगमेंट में काम करती है, एक है वायर्स एंड केबल्स और दूसरा फास्ट मूविंग इलेक्ट्रिक गुड्स। बात करें तो कंपनी जो वायर्स एंड केबल के थ्रू बिजनेस करती है वहाँ से कंपनी को सबसे ज़्यादा रेवेन्यू होता है 88% का और एफ एम ई जी से कंपनी को 12% होता है। अभी बात करें कंपनी के 2024 का जो फाइनेंशियल क्लोज हुआ है उसके डेटा की, तो 2024 में कंपनी का जो रेवेन्यू आया है वह है छः हज़ार पाँच सौ पचानवे करोड़ का और पिछले चार साल में 2021 से लेकर 2024 तक 34% के काफ़ी अच्छे सी जी आर से कंपनी ने अपने रेवेन्यू में ग्रोथ दिखाई है। इसके अलावा बात करें कंपनी के डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की, तो पूरे पैन इंडिया में कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। कंपनी के पास में 4000 डीलर हैं, 4000 डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं और 1.5 लाख के आसपास रिटेलर्स हैं जो कंपनी का माल बेचते हैं और 4.5 लाख इलेक्ट्रीशियंस हैं जो कंपनी का माल बेचने में उसकी हेल्प करते हैं। तो काफ़ी अच्छा सेटअप कंपनी ने बना लिया है। इसके अलावा बात करें कंपनी के ज्योग्राफिकल रेवेन्यू ब्रेकअप, जिसमें बात करें इंडिया के अलावा काफ़ी दूसरी कंट्रीज में कंपनी माल बेचती है, तो कंपनी को जो डोमेस्टिक मार्केट है वहाँ से 74% होता है और एक्सपोर्ट से भी काफ़ी अच्छा रेवेन्यू होता है 26% का।
मेनली कंपनी वायर्स और केबल एक्सपोर्ट करती है 85 कंट्रीज़ में, और उसमें मेनली कंट्रीज़ हैं नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और मिडिल ईस्ट की। तो कंपनी इंडिया के अलावा एक्सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा करती है। फिर बात करें कंपनी की आईपीओ डिटेल की, तो अभी लास्ट ईयर सितंबर 2023 में कंपनी का जो है आईपीओ आया था, उसमें कंपनी लगभग 2000 करोड़ रुपए जो है वो रेज करे थे। तो मार्केट के हिसाब से अभी नई कंपनी है, वैसे काफ़ी पुरानी कंपनी, काफ़ी अच्छा बिजनेस है। बात करें कंपनी के सर्टिफिकेशन की, तो जितने भी कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं वो हाईएस्ट सेफ्टी स्टैंडर्ड के हिसाब से सर्टिफाइड हैं, इंडिया में भी और बाहर की कंट्रीज में भी। इसके अलावा बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, किन किन लोगों ने अपना पैसा इस कंपनी इन्वेस्ट किया हुआ है, तो प्रमोटर्स के पास में कंपनी का 63% का शेयर है, एफ आई के पास में 4%, डी आई के पास में 9% और पब्लिक के पास में 24% है। तो बात करें क्योंकि अभी आईपीओ आया तो पब्लिक के पास ज़्यादा होल्डिंग है, एफ I D S उतना ज़्यादा इसमें इन्वेस्टमेंट अभी नहीं कर रहे हैं। तो उस हिसाब से बात करें कंपनी के सारे बिजनेस प्रोफाइल की, तो हम बात की चौथी सबसे बड़ी कंपनी है, इंडिया में काफ़ी अच्छा बिजनेस है, एक्सपोर्ट भी अच्छा कर रही है और बात करें तो RR kabel अपना में काफ़ी अच्छा ब्रांड भी है, इसलिए कंपनी अच्छा प्रोडक्ट डेवलप कर पा रही है, इसलिए कंपनी अच्छा ब्रांड बन गया है। तो कुल मिला बात करें तो काफ़ी अच्छी बिजनेस प्रोफाइल कंपनी होल्ड करती है। और अब हम बात करते हैं कंपनी के financials के बारे में कि पिछले पाँच साल में कंपनी रेवेन्यू और प्रॉफिट में कैसी ग्रोथ आई है। और यहाँ पे देखें हमने पिछले पाँच साल का डेटा, तो 2020 में कंपनी में थे दो हज़ार चार सौ बहत्तर करोड़ और अब रिवेन्यू इंक्रीज होके हो गए हैं छः हज़ार पाँच सौ पचानवे करोड़ 2024 में। और हर साल कंपनी के रेवेन्यू काफ़ी अच्छे से इंक्रीज हुए हैं। बात करें परसेंटेज में तो 23% के काफ़ी अच्छे सीजीआर से पिछले पाँच साल में कंपनी ने अपने रेवेन्यू में ग्रोथ दिखाई है। तो कंपनी काफ़ी अच्छे से कस्टमर एक्विजिशन कर रही है, कंपनी के प्रोडक्ट्स में दम है, इसलिए कंपनी अच्छा मार्केट शेयर होल्ड कर पा रही है। फिर बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो पिछले पाँच साल से कंपनी का सात आठ परसेंट का ठीक ठाक ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है क्योंकि दूसरी कंपनी मैंने चेक करी तो किया इंडस्ट्रीज वगैरह वो भी केबल्स बनाते हैं, उनका दस परसेंट का एवरेज है, लेकिन यहाँ देखिए तो सात आठ परसेंट कंपनी पिछले पाँच साल की एवरेज आ रही है, तो ठीक ठाक company operating profit margin manage कर रही है, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी मार्जिन नहीं है। फिर बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो 2020 में कंपनी का नेट प्रॉफिट था 122 करोड़ का, जो कि अब 2024 में काफ़ी अच्छे से बढ़ के 297 करोड़ के लगभग 300 करोड़ हो गया। तो लगभग तीन गुना प्रॉफिट कंपनी का पिछले तीन साल पाँच साल में हो गया है। तो कंपनी अपनी जो है सेल्स भी काफ़ी अच्छे से इंक्रीज कर रही है और प्रॉफिट बढ़ा रही है। तो इसमें क्लियर पता लग रहा है कि कंपनी ऐसी कंपनी नहीं है जो डिस्काउंट देकर अपना माल बेचती है, कंपनी अच्छा प्राइस चार्ज करती है, इसलिए उसको अच्छा प्रॉफिट हो रहा है और साथ साथ कंपनी अपने इनपुट कॉस्ट वगैरह को मैनेज कर रही है, इसलिए कंपनी को यहाँ पे अच्छे प्रॉफिट मिल रहे हैं। फिर बात करें फ्री कैश फ्लो की, तो पिछले पाँच साल में कंपनी सिर्फ एक बार नेगेटिव फ्री कैश फ्लो में गई है, अदरवाइज बाकी चारों सालों में कंपनी यहाँ पॉजिटिव फ्री कैश फ्लो है। बात करें तो स्मॉल कैप कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी की बात करें तो उनको बार बार पैसे की रिक्वायरमेंट होती है बिजनेस बढ़ाने के लिए, तो उनके पास ज़्यादातर फ्री कैश फ्लो नहीं रह पाता है, लेकिन फिर भी देखें तो कंपनी अच्छा खासा फ्री कैश फ्लो भी मैनेज कर रही है। फिर बात करें डिविडेंड पेमेंट की, तो पिछले पाँच साल में तीन बार कंपनी ने डिविडेंड पेमेंट करा है और वही तेईस परसेंट फिर पच्चीस परसेंट इस तरह से कंपनी डिविडेंड पेमेंट करा है, तो थोड़ा बहुत डिविडेंड भी पेमेंट करती है कंपनी। तो कंपनी में ग्रोथ भी आ रही है और साथ साथ अपने इन्वेस्टर को पेमेंट भी कर देती है डिविडेंड की, तो वो भी दोनों साइड से कंपनी ठीक है। फिर बात करें कंपनी कैपिटल स्ट्रक्चर की, तो कंपनी का डेट बाय इक्विटी शेयर है जीरो पॉइंट टू जीरो का, यानी कि सौ रुपये अगर उसने अपने इन्वेस्ट किए हैं तो बीस रुपये कंपनी ने लोन भी लिया हुआ है। लेकिन बात करें तो जीरो पॉइंट टू जीरो का डेट बाय इक्विटी रेशियो बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, कंपनी थोड़ा बहुत डेट होल्ड करती है। लेकिन फिर बात है, अगर कोई भी कंपनी डेट होल्ड करती है तो उसके अगेंस्ट हम अगला पैरामीटर चेक करते हैं इंटरेस्ट कवर रेशो, जिसमें यह पता लगता है कि जो हर साल उसको इंटरेस्ट पेमेंट करना है कंपनी को, उसके लिए कितना पैसा उसके पास अवेलेबल है कि वो आराम से अपना इंटरेस्ट पेमेंट कर सकें और कोई छोटी मोटी दिक्कत कंपनी में आती भी है तो इंटरेस्ट पेमेंट एटलीस्ट होता रहे। यहाँ देखें तो कंपनी का आईसीआर आ रहा है नाइन टाइम्स, यानी कि नौ गुना पैसा उसको ऑलरेडी अवेलेबल है उस इंटरेस्ट को पेमेंट करने के लिए उसको हर साल पेमेंट करना पड़ता है। तो बहुत ज़्यादा डेट भी नहीं है और इंटरेस्ट कवरेज रेशो भी कंपनी का अच्छा है, तो कंपनी आराम से अपना डेट जो है वो मैनेज कर सकती है। फिर बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत ही बढ़िया है। पिछले साल का 21% है और पिछले पाँच साल की जो एवरेज आ रही है वो 23% की आ रही है, जबकि 15% उससे ज़्यादा किसी कंपनी अगर आर होता है उसको अच्छी कंपनी माना जाता है। यहाँ देखें तो 21% और 23% पिछले पाँच साल की एवरेज, तो कंपनी अच्छा रिटर्न जनरेट कर रही है अपने इन्वेस्टर के पैसे के ऊपर। तो इससे बात करें कंपनी के सारे फाइनेंशियल की, तो काफ़ी अच्छे फाइनेंशियल हैं। कंपनी का रेवेन्यू भी इंक्रीज हो रहा है, कंपनी के प्रॉफिट इंक्रीज हो रहे हैं, कोई खास डेट भी नहीं है। हाँ, क्योंकि चौथी पांचवें नंबर पर कंपनी आती है, दूसरे बड़े बड़े प्लेयर हैं, तो उसके मुकाबले थोड़ा सा कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन हल्का सा कम रखती है। वहाँ पे दस परसेंट ग्यारह परसेंट की है, यहाँ पे सात आठ परसेंट की एवरेज आ रही है, तो उस हिसाब से बस थोड़ा सा वो नेगेटिव पॉइंट कह सकते हैं थोड़ा सा। बाकी बात करें तो काफ़ी अच्छे कंपनी के फाइनेंशियल यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। और अब हम बात करते हैं कंपनी की वैल्यूएशन की। जैसे हमने शुरू में बात की थी कि कंपनी को हम वैल्यू करेंगे कि उसकी अर्निंग के हिसाब से उसके सस्ते शेयर मिल रहे हैं या फिर महंगे शेयर मिल रहे हैं। और मैं आपको बता दूं, इस तरह की कंपनीज को वैल्यू करने के लिए मैं यूज़ करता हूँ डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस। उसके अंदर कंपनी को फ्री कैश फ्लो के ऊपर वैल्यू करते हैं, कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है उसके हिसाब से उसकी कितनी वैल्यू बनती है। और अभी हमने कंपनी के पिछले पाँच साल का फाइनेंशियल डेटा चेक किया था, उसमें कंपनी का फ्री कैश फ्लो का डेटा था, तो 2020 में कंपनी के पास था 30 करोड़ फ्री कैश फ्लो, 2023 में 345 करोड़ और 2024 में एक सौ बावन करोड़। अब क्योंकि इसमें डिफरेंस आ रहा है तो पिछले तीन साल की कंपनी के फ्री कैश फ्लो का हम एवरेज ले लेते हैं और पिछले तीन साल की फ्री कैश फ्लो की एवरेज आ रही है एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपये, यानी कि एवरेज एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपये हर साल ये company free cash flow generate करती है। और इस फ्री कैश फ्लो के हिसाब से जो पूरी कंपनी की वैल्यू बनती है वो आती है आठ हज़ार सात सौ पचास करोड़ रुपये। यानी कि ऐसी कंपनी जो एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपये हर साल हमें कमा के दे सकती है आने वाले सालों में, उसको कमाने के लिए हमें आठ हज़ार सात सौ पचास करोड़ रुपये इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। तो ये तो गई पूरी कंपनी वैल्यू। अब इसको हम नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करेंगे तो हमें पर शेयर की वैल्यू निकल के आएगी और कंपनी की पर शेयर की फेयर वैल्यू निकल के आ रही है सात सौ पचहत्तर रुपये, यानी कि सात सौ पचहत्तर रुपये पर इक्विटी शेयर के हिसाब से अगर हम R R cable limited company invest करेंगे तो हम कंपनी को फेयर प्राइस पे खरीदेंगे। ठीक, ठीक है, कंपनी इतना फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है उसके हिसाब से इतनी वैल्यू बनती है। अब बात करते हैं कंपनी के एक्चुअल shareprice की कि एक्चुअल shareprice क्या चल रहा है। तो अब आज की डेट में कंपनी का shareprice आ रहा है वो आ रहा है सत्रह सौ छियालीस रुपये के। हमने जो फेयर वैल्यू निकाली थी वो सात सौ पचहत्तर, उससे एक हज़ार रुपये के करीब कंपनी का ऊपर प्राइस चल रहा है। तो कंपनी हाईली ओवर वैल्यूड है। अब क्यों ओवर वैल्यूड है? क्योंकि सबको पता है कि अच्छी कंपनी है, अच्छा ब्रांड है, अभी आईपीओ भी आया है तो काफ़ी ज़्यादा सेंटिमेंट लोगों के इस कंपनी के साथ में है। तो कंपनी की बात करें तो कंपनी का जो shareprice चल रहा है वो उसकी फेयर वैल्यू के दो गुने से ज़्यादा चल रहा है, यानी कि आठ सौ लगाए तो आठ दूनी सोलह, सोलह सौ से भी आ गया, सत्रह साढ़े सत्रह सौ प्राइस चल रहा है। तो कंपनी दो गुने से ज़्यादा प्राइस पर ट्रेड कर रही है, तो एक हाईली ओवर वैल्यूड कंपनी है।
प्राइस बाय अर्निंग के हिसाब से बात करें तो कंपनी का प्राइस बाय अर्निंग शेयर है 66 का, जबकि इंडस्ट्री की प्राइस बाय अर्निंग शेयर है 43 की, तो उस हिसाब से कंपनी ओवर वैल्यूएशन में है। अब ये बात है कि ठीक है, हम इसको मान सकते हैं ग्रोथ वाली कंपनी है, आने वाले टाइम में हो सकता है और अच्छा बिजनेस करें, लेकिन अगर किसी भी कंपनी को हम फेयर प्राइस पे या ओवर वैल्यूएशन इन्वेस्ट करेंगे तो हमारा बहुत ज़्यादा रिस्क इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि ठीक है जो भी डेटा हमने चेक किया वो सब पास्ट रिकॉर्ड है। हो सकता है कल कंपनी ऐसा परफॉर्मेंस करे ना करे और बहुत सारी कंपनियां हैं वो कॉम्पिटिशन में आ जाए, कंपनी को इंटरनल प्रॉब्लम इंटरनल प्रॉब्लम आ जाए। तो वैल्यू इन्वेस्टिंग के हिसाब से अगर हम बात करें तो अभी सही समय नहीं है इस कंपनी इन्वेस्ट करने के लिए। हाँ, अगर आपने ऑलरेडी अपना पैसा इन्वेस्ट किया है तो बिल्कुल इन्वेस्टेड रख सकते हैं, क्योंकि कंपनी का बिजनेस अच्छा चल रहा है, सब चीज़ ठीक रह रही है। किसी भी कंपनी में एग्जिट करने के लिए जो हमारा रूल है वो होता है कि अगर कंपनी के बिजनेस में कोई प्रॉब्लम आती है, उसकी सेल्स गिर रही है, उसका प्रॉफिट गिर रहा है, उसका फ्यूचर ठीक ठीक दिखाई नहीं दे रहा, तब उसमें एग्जिट करते हैं। अगर कंपनी का shareprice ऊपर चल रहा है तो, तो और, और ऊपर भी जा सकता है। और जो भी इन्वेस्टमेंट की यहाँ बात हो रही है सब long term investment बात हो रही है। कम से कम पाँच से सात साल का होरिजन हम लेके चलेंगे तो हमें अच्छी कंपनियाँ प्रॉफिट दे सकती हैं। तो यहाँ बात करें तो अभी सत्रह सौ छियालीस का प्राइस चल रहा है, इस पर अगर हम इन्वेस्ट करेंगे तो हो सकता है कंपनी का पता लाइफ टाइम हाई हो या इस प्राइस पे कंपनी दोबारा आए ना आए, तो वो थोड़ा सा रिस्क है। अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना ही चाहते हो तो मेरे साथ थोड़ा वेट कर लीजिए, इसको अपनी वॉच लिस्ट में रख लीजिए। और थोड़ा, क्योंकि ये स्मॉल कैप कंपनी है, स्मॉल कैप में क्या होता है फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा होती है, तो जब कंपनी का प्राइस थोड़ा कम आ जाएगा तब इसमें थोड़ा बहुत आप एक्सपोजर ले सकते हैं, लेकिन अभी मेरे हिसाब से सही समय नहीं है। दूसरी बात, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो और बहुत सारी कंपनी है जो हमें सस्ते दाम मिल रही है, काफ़ी सारी वीडियो हमने भी लास्ट वीक बनाई है जो काफ़ी सस्ते दाम पे अच्छी अच्छी कंपनियाँ मिल रही हैं, आप उसको चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से बात करें तो RR kabel के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.